नमस्कार सूर्या विशेश देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूं राज ठाकुर। आज बात होगी उस खबर की जस खबर से पूरे देश की राजनीती में भूचाल है। खासतोर पर कॉंग्रेस पार्टी इसे लेकर बड़े आरोप लगा रही है और आरोप लग रहे हैं बीजेपी पर यानी सत्तासीन दल पर। दरसल राहूल गांधी की संसद की सदस्ता को रद्ध कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है, उन्हें अयोग्य घोशित कर दिया गया है। अब राहूल गांधी संसद में एंट्री नहीं कर सकते, आज इसी मसले पर विस्तार से करेंगे चर्चा। जैसे ही ये खबर सामने आई कि राहुल गांधी की लोकसभा की सदस्ता को रद कर दिया गया है, वैसे ही भूचाल समचा, वैसे ही एक के बाद एक कई बयान आए. सबसे पहले मलिकारजुन खडगे की तरफ से बयान सामने आया और उनकी तरफ से कहा गया कि सच को दबाने की कोशिश हो रही है और सच के लिए अगर हमें जेल जाना पड़ा तो हम जेल भी जाएंगे. देखते ही देखते बयानों की बयार सी आई, बयानों की बार सी आगई और हर कोई राजनीती से प्रेरित इस मामले को कॉंगर्स का बताने लगा. लेकिन बीजेपी की तरफ से अलग अलग तरक दिये गए और उन तरकों के माध्यम से ये बताने की कोशिश हुई कि राहुल गांधी को अगर अयोग्य घोशित किया गया है तो वो उनके अपने करमों की वजह से. इस पूरी की पूरी घटना करम को आपको समझाते हैं बिंदुवार तरीके से, पॉइंटेट तरीके से के पूरे दिन इस खबर को लेकर किस तरीके का कोहराम मचा दिखा राजनितिक गलियारों में. गुरुवार और शुक्रवार को राहुल गांधी को दो बड़े जटके लगे हैं. पहला जटका गुरुवार को लगा जब सूरत कोट ने राहुल गांधी को मानहानी केस में दोशे करार देते हुए दो साल की सजा सुना दी थी. लेकिन इससे बड़ा जटका शुक्रवार को लगा है जहां लोग सभासजिवाले ने राहुल गांधी की संसद की सदसिता को रद कर दिया है. सूरत कोट के फैसले के बाद से ही राहुल गांधी की लोग सभासदसिता पर तलवार लटक रही थी. दरसल जनर्प्रते निधी कानून के मताबिक अगर सांसदों और विधायकों को किसी भी मामले में दो साल से ज़्यादा की सदसिता होती है तो ऐसे में उनकी सदसिता रद हो जाती है. इतना ही नहीं सजा क्यावधी पूरी करने के बाद 6 साल तक चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य भी होते हैं. कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी की संसा सदसिता शुक्रवार दो पहर करीब धाई बजे रद कर दी गई. साल 2019 में राहुल गांधी को वाइनाट में मिली थी अइतिहासिक जीत. 4 लाख से जादा मतों के रेकॉर्ड से जीते थे राहुल गांधी. राहुल गांधी को 7,6,360 वोट मिले थे CPI के PP सुनीर को चुनाव महराया था राहुल गांधी अपने गड़ा मेटी में लोग सबाचुनाव हारे तो केरल के वाइनाट पहुँच गए थे अब वाइनाट सीट से भी उन्होंने हाथ धो दिया ऐसे में 2024 में होने वाले लोग सबाचुनाव से पहले उनके खिलाफ हुई ये कारवाई बड़ा सवाल खड़ा कर रही है कि आखिर राहुल गांधी का राजनीतिक भविश्य क्या होगा आपको बता दें कि राहुल गांधी ने 2019 में करनाटक की सभा में मोदी सरनेम को लेकर बयान दिया था उन्होंने कहा था कि सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है इसी को लेकर कोट ने उन्हें दो साल की सजा और 15,000 का जुर्माना भी लगाया इसके कुछ देर बाद उसी कोट ने उन्हें 30 दिन के लिए जमानत भी दे दी और 30 दिनों के लिए सजा कुनी लंबित कर दिया ताकि उन्हें हाई कोट में अपील करने का मौका मिल सके मानहानी के मामले में दो साल की जेल अधिक्तम सजा है यानि इस से ज़्यादा इस मामले में सजा नहीं दी जा सकती है फिल्हाल राहुल गांधी की संसस अधस सितार रद कर दी गई है अगर हाई कोट से उन्हें रहत नहीं मिलती है तो वो सदस्थारद संग्राम जारी इसका क्या असर पूरे देश पर पड़ेगा यह बहुत महतपून कांग्रिस पार्टी यहांसे कमजोर होगी या फिर sevi speaker प्रेगी और और मजबूती के साथ अपने बारे में बता पाएगी भारत जोड़ोयातरा से लेकर हाथ से हाथ जोड़ो कारीक्रम कॉंग्रेस पार्टी चला रही है लेकिन आज की दिन की सबसे लेकिग की तरफ लख्षमन यादव वी जपी की तरफ से हमारे साथ आप भी मौझूदा वक्त में विधायक है MLA है सबसे पहले बीवी बत्रा जी मैं आपकी तरफ रुक कर रहा हूं और मैं आपसे यह जानना चाह रहा हूं कि राहुल गांधी की सदस्ता रद कर दी गई अगर वो उपरी अदालत में अब यहां से केस फाइल करते हैं एक्सेप्ट हो जाता है तो क्या उसके बाद उनकी जो यह सदसता रद हुई है यह उन्हें वापस एक्सेप्ट किया जा सकता है संसद में या फिर अब बाइपोल होकर रहेंगे इलेक्शन होकर रहेंगे जरे लगता है बीवी बत्रा जी तक हमारी आवास नहीं पहुँच रही है हम कोशिश करेंगे कि उन तक हमारी आवास पहुँचे लक्ष्मन यादव हमारे साथ लक्षमे नियादव जी आपसे हम जानना चारे हैं कि BJP कैसे देख रही है इसे राहूल गांधी की सदस्ता को रद कर दिया गया है क्योंकि कॉंग्रस के सीधे आरोब कि ये सब कुछ BJP की वज़ा से हुआ है सत्तासीन दल की वज़ा से हुआ है कि देखिए भारतिय जंता पार्टी और हमारी सरकार कानून में विश्वास करती है कानून के इसाब से चलना चाहती है इसलिए इसमें कोई अतिश्वोपती नहीं है कानून को नहीं मनेगा वह जी कितना इबडा आजमी हो कानून से देश चलता है कानून चे ही सब्सक्राइब इसलिए इसलिए कानून को शरो परिमान है इसलिए अबादि आजिसरकार और तहैत ये सब हो रहा है लक्षमन यादरजी दुलो कोंग्रिस पार्टी सीधे आरूप ये लगा रही है कि चलिए कॉर्ट की तरफ से तो फैसला आ गया था लेकिन इतनी जल्दी क्या थी सरकार को कि उनकी तरफ से राहुल गांधी की सदस्ता को रद कर दिया गया उपरी अदालत में अभी केस फाइल भी नहीं हुआ, उससे पहले ही रद कर दिया गया, क्यूंकि अगर केस फाइल हो जाता, एकसेप्ट हो जाता तो रद ना होती उनकी सदसता? मैं टेक्निकली समझना चाहरा हूँ आपसे, कि जब एक बार सदसता रद कर दी जाती है, तो क्या उसके बाद उसे रिवोक किया जा सकता है, या फिर जो बाइपोल एलेक्शन्स है, वो होकर रहेंगे? कि एक अर्याना में जी आया था, अगीश चोदरी जी का, और ने उनको सजा दी, उसके बाद वो हाई कोर्ट में गए, तो उनकी सदसता भाल होगी, रांजमा में उसको सदसता करद कर दिया था, तो यह तो मैं यह समझ पा रहा हूँ, उसमें तो यही है, जब अगला कर देज़ेगा, उसके मुझे लगता है, वो भी मानने की सदक रहा हूँ, जो परदीच चोदरी आपने देखा कि वो बांड में कोर्ट असाइब में का हुआ था, उसके बाद कोर्ट में जो आदेज़ दिये, दुबारा भाल होगे था, बिलकुल, लेकिन लक्षमन बड़े और दिगज नेता राहुल गांधी की सदस्ता रद हुई है, और ऐसे मैं वो कह रहे हैं कि राहुल गांधी को कमजोर करने और कमजोर दिखाने के लिए ये शड़ेंतर बीजेपी ने रचा? तो इतने बड़े मेता है कि उनको इमानना कि यह देश का कानून देश चलता है, और देश की वेवस्ताएं तो कानून चलती है, तो बड़ा है तो उतना बड़ा उसका नेक्चर भी होना ती है, बड़ी उसकी सोच भी होनी ती है, तो बड़ा कानून नहीं है तो बड़ा क बने रही है हमारे साथ, हमारे साथ Congress Party के विधायक बीबी बत्रा जी जुड़े हैं बीबी बत्रा जी मैं पहला reaction चाहरा हूँ आपका कि राहुल गांधी की सदसता को रद कर दिया गया कैसे इसे Congress Party देख रही है और यहां से Congress Party इस फैसले के बाद राहुल गांधी की सदसता रद होने के बाद क्या कमजोर होगी ऐसे फसली तो मेरी आवाज आ रही है आपके पास आवाज आ रही है मेरी की नहीं आ रही बिलकु बिलकु मैं सुन पारहूं हो आपको आप सुन पारहे हैं तो ठीक है firstly, speaker decision is totally incorrect decision it is the against the democratic norms सब्सक्राइब कर सकते हैं तो स्पीकर वाई स्पीकर इन सो हेस्ट इतनी जल्दी क्या पड़िये स्पीकर को उसी दिन डाई बजा ऑडर पास करने की अप्टराइट से मैटर सबसेंशल राइट उसको स्पीकर को नोटिस देना चाहिए था नोटिस देने के बाद उनका प्रक्ष सुनता उसके बाद कोई आउडर करता फोर्ट ने थर्टी डिज़ का टाइम दिया आपको अपील करने का अपील उसको स्टेक करवाने का विकॉस देयार विंडिक्टिव अगेस्ट राहूल गांदी जी दे डाउंट वांट लगता है क कभी भी ऐसे परजात अलत्रिक डिसीयन नहीं हुआ करते हैं और राहिजितिक बदलों के अंदर टॉलरेंस होनी चाहिए एक दिन एक सीजिया में छोटी सी कोट का वहां से फैसला आ गया और उस फैसले को इन्होंने बना दिया कि इमिजेट टीम एक्स्पिल करते हैं तब क बतरा जी कोट चोट बड़ा हो कोट तो कोट है और उसका उसका फैसला भी मानना पड़ेगा आख इसका फैसला मानने की तबात है कि जब बेन धंटिबं धर्टि डेंज उसको क्रॉज हो जाएंगी अगर राहूल कांदी को कोई रिलीफ किसी कोट से नहीं मिलेगा उसके ब और उसके लिए अब मैं को जरूर कर सकता हूं इट से बाइस जज्जमेंट इट से पार्टिशन जज्जमेंट इट से यह तत्यों से परे है और यह जज्जमेंट के बताविक ठीक नहीं है बतर जी मैं आपसे यह समझना चाह रहा हूं कि चलिए मान लेते हैं कि सत्तासीन दल की तरफ से जो है वो जल्दी कर दी गई और उनकी सत्ता को बहुत जल्दी में रद कर दिया गया लेकिन मैं समझना यह चाह रहा हूं कि राहूल गांधी इस वक्त कॉंग्रिस पार्टी का फेस है और जब कॉंग्रिस पार्टी का फेस किसी मामले में उन्हें सजा हो जाती है तो वो जल्दी कॉंग्रिस पार्टी और उनकी तरफ से जो उनके करीबी लोग है या पिर कहले कि जो आपका लीगल विंग है उनकी तरफ से क्यों नहीं दिखाई गई क्या वो अपने मामले को पहले कोट में नहीं ले जा सकते थे और वहां से उस पर स्टे लाने के बाद लाजमी तोर पर अगर स्टे हो जाता तो शायद सदसता भी रद ना होती मेरा सवाल यहीं कि कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से वो जल्दी क्यों नहीं दिखाई गई पहले नहीं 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 जा सकते थे सब्सक्राइब करते हैं और इसकी अपील जो है वो लाई करती है और इसकी अपील नहीं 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 की है लाई करती है उसके वादाइब कोट है यह सपीकर बहुत जल्दी में है कि फटा फटर रावल गांधी के ऊपर एक और ओंस लॉट कर लो रावल गांधी ओंस लॉट से ड़ने वारे नहीं एक और यह प्रजातंत्र की हत्या है यह डेमोक्रेसी की हत्या यह डेमोक्रेसी ऐसे नहीं चला करती पार्टियों में भी आपस में टॉलरेंस होनी चाहिए किसी बात के लिए और वो अपनी बात पर कायम है अगर कोई फैसला आया भी है तो तो डिश्डेवल पार्टिटी शुडबी गिवन तो एपरसन तो डिफेंड इंगा हाइर को एंड हार को से नहीं मिलता है ठीक है आप अपना फैसला दे दो और उस सब्सेंशल राइट परसन जो में लोगों तो वारा भी एलेक्टिड हुआ है स्पीकर को चाहिए शॉर्ट नोटिस होता स्पीकर को नोटिस देना चाहिए था यह स्पीकर भी दवाव के अंदर सत्तापक्ष के दवाव के अंदर नोटिस है पत्रजी आप बने रही है हमारे साथ लक्षमन यादव बीजेपी विधायक भी हमारे साथ जुड़े हैं जो जो सवाल है वो उनसे भी ज़रा ले लेते हैं लक्षमन यादव जी सवाल यही उन्हें क्यों नहीं दिया गया कॉंग्रेस तो यहां तकारोप लगा रही है कि भारत जोड़ो यात्रा का समर्थन देखकर लोगों का जंसेल आप देखकर बीजेपी डर गई थी इसलिए इस तरीके के फैसले बीजेपी कर रही है दिखिए सबसे पहले तो मेरी आवाज आ रही है आपको हमारे इनियर जाती है बत्रादी बिल्कु भी को सुन पा रहे हैं क्लियर ली आपको बोले हैं सर उस पर मैंने उन्हें गाउट किया है कानून देशा काम को कानून होता है फ्र बिया सरकत्राइं कोुछ हमनी कर रहे है डेश्का कानून चानुन। कर रहा दूसरा उन्हों ने कहाड़ें भी इसमें समय देना क्या है बई समय आगि जो नरले आएंगे उसके हिसााज सब काम हो जाएगए तूसरी वात की करें बहुन भूल गए, अगर की थी, तो इनी की सरकारों ने की थी, और दूसरा, मतनों जिन की सरकार में जो बना था, जो पानुन बना था, उसको परिया उसको पाड़ के पैड़ दिया था, और वेवस्ताओं से तलेगा जो देश का कानूम तोड़ेगा तो तो सज्ञा का भागीदार हो गई तो यह कह रहे हैं वही देश हमारी जो यात्रा थी भारत जोरो पुष्चे घखरा के मैंने का पहले जी यह पुष्चे वारत तोड़ा किसले था और भारत जोरो यात्रा में जो समर्थन मिला जो जन सहलाब उमड़ा उस जन सहलाब के कारण राहुल गांधी को वीक करने की कॉंग्रेस पार्टी को वीक करने के तहत ये एक शड़ेंतर है उसे उसे पूरी यात्रा में आप देखेंगे जो टुकडे टुकडे गैंग थी उन सब की भागेदारी उस यात्रा में थी देश अच्छे से समझने लग गया वो जमना चला गया अब तो सुई भी कहीं गिरती है तो उसको हर वेक्टी तक उसकी आवाज चली जाती है अब तो सोचल मीडिया का जमाना है अब तो मीडिया बहुत ज्यादा आगे है अब वो पुराने जमाने में ठीक है इनका चल गया था लेकिन आज तो एक एक बात का लोगों को पता है कौन इनके साथ उसी आत्रा में खड़ा था और कस्मीर से कन्या कुमारी तक भार तेक करने का काम तो आजनी मोदी थी ने किया है यह इन्होंने काटिया इन्होंने दारा चिंदो चत्तर लगा कि उसका टुकडा ही कर दिया था तो यह किस बात किसको जोडने चले है और आज आपने देखा तिरंगा आज यह लाल चोक में आराम से फेरा है लक्षमिन यादव जी तोक क्या हूं आपको एक बात तो आप मानेंगे कि कॉंग्रिस पार्टी को इस मसले पर तमाम दलों का साथ मिल रहा है आप आम आदनी पार्टी का सिकर कर लीजिए अर्विंद केजरिवाल ने कली बयान दे दिया कि बहुत गलत हो रहा है बहुत गलत बीजेपी कर रही है सदी अंतर क्या है कानून जो है को ने उसका निरने लिया इतने बड़े नेता होते हैं तो एक मिनट मेरे से सब्सक्राइब कर लिए इसमें क्या बड़ी बात थी पर यह तो देश को चाहिए यह तो किसी ने किसी रूप में राजनिती को चंग आना चाहने है क्योंकि आप सब्सक्राइब को पता है कि तहीं आप देज रहे हो अपोलिशन को सारे को मिला के भी वहां तक नहीं को पारे राइन को पॉजना किये था तो आज पिछी इनकी एक दूजरे के साथ है तारे मिल मिल के इस तो थोड़ाता जिंदा रह रहे हैं वरना बच्छा क्या है लिए ठीक है बीवी बतरा जी आप तमाम बातों को अगर सुन पा रहे हैं अगर नहीं सुन पा रहे हैं तो मैं उसे कंक्लूर कर देता हूं और आपसे मैं समझना ये चाह रहा हूं कि कॉंग्रस पार्टी अब यहां से आगे कैसे बढ़ेगी क्योंकि बीजेपी सीधे तोर पर कह रही है कि भारत जोड़ो यात्रा में वैसे ही कुछ बहुत जादा नहीं था और हमें इससे फर्क भी नहीं पड़ता लेकिन मेरा सवाल ये भी कि जो फैसला है वो तो नयायले काया उसके साथ-साथ आप देखेंगे चीजों को और आज का जो फैसला है उसमें जो जल्दी क की बात की जारी है वो कहरें जो तमाम चीजे अधिकारों के तहत है वो ही तमाम चीजे की जारी है कुछ भी एक्स्ट्रा इसमें नहीं किया गया है कि मैं यह से है कि मैंने पहले भी कहा कि जैज्जमेंट इस नॉट अटेंड फरनेलिटी और उसको एक महिने का टाइंग तो उसको कोट ने खुदी दिया है उसको और इससे इन जैसे शुट नॉट बीड़न और उसके बाद आज के दिन में भी हम इसको लीगली भी लड़े दोनों बातों से लड़ेंगे और पूरा जोर शोर से इसका मुकाबला किया जाएगा यह विंग्टन कार्ये वाली सरकार है यह फिरका परस्ति की सरकार है यह समाज को बाटनें की सरकार है यह जाती पाती की सरकार है यह धरम की धरम के नाम पे वोट लेने वारी सरकार है इ आप बताईए कितनों के राव भर्में प्रुदान से लेकर हमने देखा अनुराथ थाको तक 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 तमाम जो दिगज थे वो प्रेस कॉन्फेस कर रहे थे और भी बत्रा जी मैं पूरा कर लेता हूं फिर आप जवाब दीजिए वो कह रहे हैं कि OVC समाज को को नीचा दिखाने का काम किया है आज बोलने की बात आई है पहले तो को नहीं बोले पहले तो कभी बात नहीं की इस बात का शोशन कर रहे हैं इस बात के लिए कि क्यों कहेंगे राव गांदी थोड़ा साइन को एस बात के निये मर्यादा में रहना चाहिए यहां इनोंने हंदोस्तान की स्यासत का बठा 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 दिया इन्हों इंग्रेसिक्स एठका इतना लो लेवल नहीं है ना कोई प्रिंसिपल नहीं की बात है ना सविधान की बात है एक आदमी को अगर चार दिन का मुख़ा देते कौन सा पार्ट टूट जाता आज के दिन में और आप उसका अधिकार चीन रहे हैं जो लोगों मेरा सवाल आपसे है कि इसका नुकसान आपको हर्याना में तो नहीं हो जाएगा और बात है कि अधिक जो जुड़ाओ कर रहे हैं अब लिए किसे ने क्यां जिया है और देश को किसने तोड़ा है यह भी समको पता है आ रहा हैं मैं लक्षटि आपके पास आ रहा हु थर्टी सेकेंट की आपके पोसा रहा है कर सकति कर सकती कर सकती और यहां पर क्याणा मैं इसका सबीज़ों कि बावं बढ़ रहे हैं उत्रे सिरकार को लेने का कोई हग जाना की बात करते हैं इस बात के लिए इमेंट मिनेजमेंट सुकार है बरस्चा चार इनकी रूम-रूम के अंदर बस चुका है बरस्चार के जब खुलासे होंगे न को लो और फिर आने को फिल जाएंगी उस बात के लिए आग्टे में बर्याना सारा गुटालों से बड़ा पड़ा है यहीं कि राजनीती के तहत ही यह सब कुछ किया गया अगर चार दिन दे देते और तो कौन सा पहाड तूट पड़ता बीवी बत्रा जी अभी अभी कहकर हटे हैं कि अगर अगर राहूल गांदी को थोड़ा सा वक्त दे देते कि वो कोट जाते और वहां पर स्टे लगा देते उपरी अदालत में केस लड़ते तो कौन सा पहाड तूट जाता अगर पहली बात को यह है अभी कोर्ट बंद नहीं हो गए दूसरी बात यह तीस दिन टाइन को ताइन दे रखता है को पने यह तो निल में है तदम में लेना था और भूमत के साथ लेना था इत तो वो तो समय लगता ही रहेगा लेकिन लेने आएगा वो सदम मुझे लगता माने ली तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है दूसरी यह तो बिल्कुल दूद के दोए है इनको यह नहीं पता कि देश का बच्चा किसने मठाया देश का अभू से आखिर तके अब देखिए चाहना हमसे बात में आजा गुए और उसके बाद दो साल बात हमाज व Oh आद जायना का है कि इनका सिल्दान से नहीं बना, यह तो बड़े घुरुबागे की बात है, चुकि आज पब्लिक जानदार हो चुकी है, आज पब्लिक पर जानती है, इन बातों में कुछ नहीं है, चुकि आज सब के गाम में इतियास रखता है, तभी का, तो मिटी बातों से काम नहीं करने और कानून से बड़ा इसमें कोई नहीं है, कानून अपना काम कर रहा है, यह आगे लाएं उसका, तो उसमें क्या दिखता है, बिल्कुर ठीक है, सर कानून के पहलू से जादा बात अब इस पर हो रही है, कि तुरंत इस तरीके का फैसला ले लिया गया, एक दिन, दो दिन भी नहीं दिये गए, आरोब तो यहां तक लग रहे हैं, लक्षमन यादव जी कि कहा यह जा रहा है कि बीजेपी तो पूरे तरीके से अपने विपक्ष को ही खत्म कर देना चाहती है, कि सामने कोई हो ही ना लड़ने के लिए यह स्थिती पैदा कर देना चाहती है, इन्हो कामून अपना काम करेंगा, जो मिजीजन आएगा, उसके उपर अबाद में सदम स्थितार करके करेगा, तो इसे कॉल सी बड़ी बात रहा है, बारबार भार भार भी चाह रहे हैं, इसी महिनाई होगी, जैसे जब जब भी कॉंग्रेस करकार आई, तब तब महिनाई के गान के अपने आपको अपने उसके सफेज महिसुशन कर। हकरे हैं, तो ऑज मेर उसके हुंगा, तो कहां सईद होगी, थिम आते होगे, तो तो आजर के लोग है, तो उसके लोग होती हो सक्तें किधिएका, जैसाईस हगी हो तो परिव हो सक्ते हैं, तो समwyneds को स्थित। हरा की ब मुझे पर नहीं जाते वो थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा जाधा हो जाएगा मैं मैं वापस आपके पास लोड़ता हूं बीवी बत्रा जी के पास जा रहा हूं बीवी बत्रा जी एक चीज आज बहुत जाधा चली और मुझे भी याद आया कि 2013 म और्डिनेंस की कॉपियां जिस तरीके से फाड़ी गई थी जब इसी मामले को लेकर कानून बन रहा था तो राहुल गांधी की तरफ से प्रेस कानून करते हुए उन प्रितियों को फेंका गया और उस पर बहुत सवाल उठे कि अपनी पार्टी के फैसले को किस तरीके से उनक की तरफ से नकार दिया गया अगर वो कानून होता तो शायद आज राहुल गांधी की सदस्ता रद ना होती पहले तो जूड़ गांधी को सोचना से एक मरियादा के साथ के इंडरा गांधी का मुर्डर हुआ एक रिश के साथ हुआ सब कुछ है कादिस्तान अज बहुत जाता है ता है किसी बातों का यह कुछ है राहुल कांधी की जाहारत को को केते है इनको को बिश्मे मत बोले, मैं उनको के बिश्मे में भी बोलरा था इसारत में, when you are speaking, he should have a senses to speak. की बात के लिए आपने दोश लखा दिया रहो आजीव गंदी पेगे थे के रुटा बोंको लए इसीजिंस हो गया था इसीजिंस हो तयो थे क्या अगमी शहीद हो गया इंधार इस सन्धानी की आई तक लड़ा ही लड़ी है जो अग्म मैं पता वी में तरहां पानली । जो आधि चला जाता है ना उन्सों कि लिचाई नहीं कि घर करते हैं। इस बात के लिए आपको मर्यादा रखनी चाहिए जो आदमी शहीद हो गया जो आदमी इस संसार निये है उसके बारे में नहीं बोला करते हैं अब जो आदमी इस संसार के नहीं है उसको करने की जूर तरही है पॉइंट टेकन ओर्डिनलस पर आते हैं जो फारा था जी बात ठीक है ठीक है फिसके बारे में इस सब्सक्राइब आपको शॉबार नहीं देजा कि आपको भी आगे बढ़ते हैं लक्षमे न्यादव जी सुन लेते हैं जरा बीवी बत्रा जी को बीवी बत्रा जी और गांध कि तरफ से प्रितिया फाड़ी गई थी प्रेस कॉंफरेंस के दोरान अपनी पार्टी के फैसले को चैलेंज कर दिया था और कोई बात होती यह वन फोर नहीं थी इससे पैकी ओफेंस इससे राज नहीं थी में तो कृटिशन बर्दाश्ट करना चाहिए अपनी ऐसी बाते नहीं किया करते थे यह कानून तो कौन सी अची बात कर दी और कौन सा इत्रा सीरियस अवगया कि राउल गानी ने एक लाइन कहा जी और उसके लिए दो साल की शिरा करते हैं यह कान को चकते हैं लेकिन बत्रा जी देखे बिलकुल आप ठीक कह रहे हैं कि तंज भरे लहजे में चुटकीले अंदाज में बहुत सी बाते राजनीती में बोली जाती है हरियाना में तो हम देखते हैं कि बहुत सी बाते ऐसी कर दी जाती है लेकिन इस पर बीजेपी जो काउंटर देती है वो यह कि जब जाती के लिए इस तरीके के शब्दों का उपयोग होगा तो उसे बरदाश नहीं किया जाएगा और साथी साथ बीजेपी यह तर्पी दे किस पर कौन सी इतनी बड़ी प्रतिष्टा को सहमें लेके के तक्ता लग्या कि इस अदालत में उनको दो साल की सिजा देती है वह मैं हमेशाए डिपे मिश्री के सुनते आते हैं इस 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 कांपरमाइज होते हैं बड़े-बड़े यहां पर केज़िवाल जी और अपन कियाना में अब design s Sixtar мне I rich Laudna केना मैं उनका उनका जाकर हाओ को नहीं प्रमाइज होास में सब्सक्राइज यह भी ऐ उस विठाय के कौन सी रेपोडिशन को शेटरिंग हो गई यह यह तो यह तो कोट के सबने सवार आएंगे इस बाती अगर को कौन सी यह उनको परसली का क्या थे वाजी शवाल तो यह उठे कि राहूल गांधी राहूल गांधी हैबिचल ओफेंडर हो चुके हैं इन मामलों मे और तीन से चार मामले उन पर और चल रहे हैं मान हानी के अगया रही शोके अजानी अब कहां भी उसकी है कि वाई एक पर्टिकल पर्शन में भी बोलूंगा एक आजमी का इतना साथ देने की इतना मिजिसमें की क्या जरूबत क्या है इस वाहते हैं यह और लोग नहीं है क्या राश्वरे में क्या टाटा नहीं है विजला नहीं है आपी पाध्यका के जा रहा हूं लक्षमन यादव जी अस बात को तो आप भी मानेंगे कि इसे लेकर बहुत हो हला हो चुका है हम देख चुके हैं कि संसद में किस तरीके से अडानी मसले को लेकर खूब चर्चा होती है और अब तो यहां तक कहा जा रहा है कि राहूल गांधी को इसलिए टार्गेट किया जा रहा है क्योंकि वो अडाली अडानी मसले पर खुल कर बोलते हैं और जो में मुद्दे हैं उन मुद्दों से लोगों का ध्यान भटके इसके लिए राहूल गांधी के साथ ये पूरा का पूरा आप कहलें कि शडियंत्र रचा गया यह लगातार बाते निकल कर सामने आ रही है लगातार विपक्षिसे लेकर आपको घेर रहा है कानून ने अतना काम किया है इसमें किसी को परिशान होने की जर्वत नहीं है कानून आजे भी अतना काम करेगा कानून सब के लिए बराबर है, कानून के जर्वादे सब के लिए खुले हैं, कानून के जो दीफीजिन आएंगे, वो इंप्लिमेंट करना कोई गुरी बात नहीं है, जो आधनी बतराजी कह रहे थे, बतराजी तो और भी चोपी चेगे को तो छोटा सा कोट है, जो ने सजा होगी, हाथ होगा तभी हुआ होगा, अन्पॉम्यमेंट लेंग्वेज तो किसी को भी नहीं बोलनी चाहिए, और उनको तो भी शेश्ट कर नहीं बोलनी चाहिए, जो आपने साथ को ये चत्ते कांपार्टी के मुख्या है, उनको तो बिल्कुल फोट समिच के चलना से हिए और इसका काम बार-बार कह रहे है उनका, वो तो उनका काम अपने काम कर रहा है, उसमें से जैसे ये भी करें, उसमें क्या दिश्टा आ लिए, इसकी देश्टे के कामन से बड़े कोई नहीं है, कोई रापारी हो, चै कोई और दूसरे अताटकवर लोग हो, तो किसी के नहीं और जो आज ये इनकी बात करने ही, पनपाएं कि लोने थे, पनपाने वाले कोई लोग से जराब वाँ भी चले जाओ, ताकि पता चल जाए, लेकिन आज कुछ बोलने को है नहीं, कुछ करने को है नहीं, ठीक, अलक्ष्मिन आदेचा आपकी बातों से और बीजेपी क नहीं है, तो इस तरीके की कारवाई के बाद राहुल गांधी लाइम लाइट में आ जाते हैं, राहुल गांधी को कहीं बीजेपी ही तो बहुत बड़ा नहीं कर दे रही? नहीं, रिखे, ये तो इसमें राजमितिक उसमें जाने की दुर्वत नहीं है, लेकिन ये है कि राहुल गांधी अगर उल्टा करेंगे, तो को होट अपमें साम करेंगे, किसी के खिलाथ बोलेंगे, बतर ये करता हूँ राहुल गांधी को, अब आपको इतने बड़े प्ल वो कितनी बर्दास कर पाएगा, इसलिए कोर्ट में के एरकोर्ट पर धर अलिया है। बहुत जल्दी रियाक्ट कर लेती है, और केजडिवाल तो यहां तक कह गए कि भगत सिंग का सिकर करते हुए, उन्होंने कहा कि भगत सिंग ने तो ये सोचा नहीं होगा, कि अंग्रेजों के वक्त में भी पोस्टर लगाने को लेकर किसी को किसी के ओपर इतनी F.I.R. नही कर दी? बिल्कुल और बीवी बत्रा जी मैं आपके पास आ रहा हूँ, सवाल ये भी तो कि ये कोई पहली बार तो नहीं हुआ, हम तो देख चुके हैं कि इंदरा गांधी की भी सदस्ता रद्ध हुई थी, जब ये पहली बार नहीं हुआ है, और सब कुछ आप देखें, कानून के दाइरे में हुआ है, कानून के दाइरे में इसलिए क्यूंकि हम देखते हैं कोर्ट की तरफ से फैसला आता है, उस फैसले का जो असर है वो सीधे तौर पर संसत पर पढ़ता है, कुछ भी कानूनों से बाहर तो नहीं हुआ कम से कम, तो फिर इतना हो हल्ला क्यों हो रहा है? नहीं, इंदरागानि के टाइम में जो हुआ था, इसमें इंदरागानि के एन इसमें पर आप किसी इतनी के सबस्टेंश इन को स्नाच कर रहे हो, उसके उपर आप एक फैसला कर रहे हो, phones की πα्र काशिन जैस्ता है कि एंप से स्वेट जा जैसे बीचल को आपको मुका छाहते है şöyle agree spam का जो फैस्ता हैं लोगा स्मीकर मीच कर जर की जो ऐसरे उस लेकर के मतांडिक को बकायदा चाहिए शोट नोटिस के उसको सिक्राइब पर स्पीकर तीज की रीचिन को बेठ कर लेते कि अब कल को जर्जमन को जाएगी का स्पीकर अपना उडर्रिवर्स निका जाएगा क्या इस्पीर इस वात इंच्राइब करने में क्या जाएगी कि एक राइडिय तेक शरीयंत रहा है, सीधा सा शरीयंत रहा है, आज के दिन में अपनी कलम चला लो और परिजाजन के वेल्यूज और डेमो के चेटप की कलाफ चला लो, आप मजोर्टी में हो, आप कौन लोगता है, स्पीकर तो बहुत बढ़ी पोस्त होती है, स्पीकर का ब अच्छे अच्छे फैस्टे की है, और इस करून आने के बाद, जिली थोमस की जिजमन जे भी कहती है, अगर या ओटर स्टे हो जाएगा, तो सारा मुच रिवर्स हो जाएगा, उत्रे तक रहे कम कोर्ट है, गीवर है, पार्चेटी पर तर्टी जेट, तीस दिन के निजार को नुकसान नहीं होगा, दो हजार चौबिस में चुनाव है, और अगर चीजे ऐसे ही आगे बढ़ती है, तो अगले छे साल तक चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे, बहुत सी चीजे क्योंकि पॉलिटिकली तो चीजे जुड़ी हुई है, तो ऐसे में पॉलिटिकली बह अगर चीजे को अगर चुनाव भी नहीं हो गया जाते हैं इसे इनके मूझ से राओ गंधी का कर्द बढ़ होगा, और राओ गंडी को चुपने वारे हैं किसी आप नहीं है, हम इस दोनों फ्रेट पार्म पर भी लड़ेंगे, और जुडिशल फॉर्म के ओपर भी लड़े हम नहें पालिकश में इस बात को ऊपर तक जाएंगे, घिस को तक जना परे हैएं, इस जो तक जाना हैंगे, तरह किसी इस किस दरहां, मैं द्वारा हम बहु कर रहा हो फारे हैं। आपके ईज़ू हैंगे हम इस दोत पानानों फॉर्म कमित वी क्रेश क्राइश क्राइज औ एक यसजञ और देखने वारी बात बात है। कि अगर उपहनों नहीं कहा भी कि अस बात के लिए, उपहनों नहीं कहा, कि मेरे पास इस बात के लिए है, कि मैं ब dairy और कुल सच बोल रहा हूं, हो सच की confid ignore hawyn गी और मैं दुबारा इस बात को कहुंगा, जुझ में प्राति आपके रटेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्स आपके। करने के लिए आपने इसाना था है, तो रहार है। विए उनको प्रणिख हुआ है। विए भी निकान थे विए तोकन फाइन तोकन प्रणिश्मेंट तोकन थे लिए। विए विए लिए। हिंदी में है हमें हैं जय सब बीज़ेंट और आ बोल्य喔 ने शुकरी हो अधिर दोनों मेहमांटों का तह दिल से शुक्रियार कि उन्होंने वक्त निकाला और सुर्या समाचार पर आये, खुलकर अपनी बाते रखी और खुलकर तमाम सवाल हमने दोनों महमानों से पूछे, अब अपने तर्क दोनों दलों के पास, लेकिन बड़ी खबर ये कि राहुल गांधी की सदस्ता को खत्म कर दिया गया है, अब इसे चैलेंज किया जाएगा, कोट में आ किस तरीके से जनता को साथने की कोशिश की गई और ये बताने की कोशिश की गई कि कैसे OBC समाज पर सीधे तौर पर राहुल गांधी ने निशाना साधा, तो सबसे पहले हम अपने दर्शकों को दिखाते हैं कि BJP के दिगज नेताओं ने क्या प्रतिक्रियाएं दी जब र राहुल जी कहते थे दुर्भाग्या से सांसद हूँ, unfortunately I am NMP, सो उनको जो एक दुर्भाग्या लगता था जो से भी मुक्ती मिल गई है, उनके साथ साथ वाइनाड के लोगों को भी इससे छुटकारा मिल पाया, इतने लंबे समय से जो लोगसभा के सिदस्य हों, ना कभी अमेठी के लिए पांच वर्षों में एक सवाल पूछ पाए, 2009 से 14 तक, और इतने वर्षों में मात्र 21 डिबेट्स में भाग लेना, तो अपने आप में दिखाता है कि वर्ष उतने होगे, लेकिन उतनी डिबेट्स में पार्टिस्पेट नहीं किया, एक भी आज तक प्राइबेट मेंबर बिल तो लाने की बात दूर, लेकिन अपनी सरकार में 2013 में ओर्डिनेंस को बरे चुराहे पर फाड़ देने का काम और नॉंसेंस बोलने का काम, ये शरीमान राहुल गांदी जी ने किया, वो सदा अपने आपको संसत से उपर, सदन से उपर, सरकारों से उपर, देश से उपर और नयाय विवस्था से उपर समझते हैं। नहीं बार ऐसे जूटे आरोप तो लगाए ही, अभद्र भाशा का प्रयोग अपमान करने का काम, अपशब्द बोलना, ये उनकी आदत सी बन गई थी। सभी चोर मोदी हैं, ये बोल दो, किसी को किसी के हत्या के साथ जोड़ दो, कुछ भी कह दो, आपको तो कोई देश में कोई कुछ कर ही ही नहीं सकता, ये उनको लगता था क्योंकि वो सब चीजों से अपने आपको उपर समझते थे। तो सूरत के कोट ने तो याद करवाया कि 2018 में भी तुम्हें कहा था भई, सुधार नहीं हुआ, उसके बाद बार बार आपने गलतियां की हैं, और एक सांसे जब ये गलती कर रहा है, तो कुछ ना कुछ दंड ऐसा देना चाहिए कि अब भविश्य में ना हो। जहां तक सिदस्यता जाने की बात है, ये लिली तॉमस केस में बहुत स्पष्ट है जी, सुप्रिम कोट की जज्जमेंट के बात, कि दो साल का दंड हुआ, और दो सिद्धी के बाद अगर उसके उपर रोक नहीं लगी, तो आप सस्पेंड माने ही जाते हो, इसकी तो आरोब सिद्ध होने की साथ सद, दंड विधान होने की साथ सद चली जाएगे, और मैं आपको एक बहुत पुरानी बात नहीं, लेकिन समय के से कुरूर होता है, समय के से निष्ठूर होता है, आपको याद दिलाना चाहूंगा, दो हजार तेरा में जो सभजादे आज और उनके लिए उनकी चाटूकार छाती पीट रहे हैं, हाय तोबा कर रहे हैं, दो हजार तेरा की प्रेस कलब की उस प्रेस कॉन्टरेंस को में याद दिलाना चाहूंगा, प्रदान मंत्री मौनमोन शिंग जी होते थे, उनी की सरकार होती थी, उनी की घर में ही रिमोट होता था, उनी की फैसला था इस कानून को संचोधन करने के लिए, सजा होने के उपरांत कब सदिस्टा जाएगी, उनकी सरकार एक ओडिनांस लाया था, उस ओडिनांस की मेरिट पे हमारा कुछ कहना नहीं है, लेकिन उस ओडिनांस को नॉनसेंस कहके फाड़ने वाले, आज जब उसी कानून के चपेट में आए, आज उनको कस्ट हो रहा है, तीस दिन उनको महलत नहीं था, तीस दिन के अंदर अपिल कर सकते हो, जाने हो, आपना कानून जाने, आपना नया उखिलों को परामर्स करे हो, जो करने करे, मैं एक विशे आज यहां गंभीर विशे उठाना चाहता हूँ, आप तो एक habitual अफिंडर हो ही, पहले से भी इससे घटना हुई है, विद्वा कॉंगरेस पार्टी चाहती है, और विशेस करके उनकी प्रमुक परिवार चाहती है, उनके लिए एक अलग IPC बने, उस IPC की तहट, उनके ओपर कोई सजा ना हो, उनके लिए कानून अलग हो, उनके लिए नया पलिका अलग हो, तो सुर्या विशेश में हमने आपको तमाम एंगल्स दिखाने की कोशिश की, तमाम बाते बताने की कोशिश की की कैसे, राहुल गांधी की सदस्ता रद होने के बाद, बीजेपी से लेकर कॉंग्रस के दिखज निता मैदान में उतरे, और अप अपनी बातों को रखा गया, वार पर पलट वार हुआ, जब कोई आरोप लगाया गया तो उस पर काउंटर भी हुआ, और सूर्या विशेश में हमने कोशिश की कि हम हर्याना में बीजेपी और कॉंग्रस के विधायकों को आपके सामने लाएं और वो इस पर क्या सोचते हैं वो बताएं, अभी के लिए सूर्या विशेश में इतना ही मुझे हो मेरी पूरी टीम को दें इजाज़त सूर्या समाचार पर खबरों का सलसला बदस्तूर जारी है नमस्कार